नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में जिसका नाम है विक स्टॉक स्कूल। सो आज हम बात करेंगे idea के SHARE के बारे में, जो कि आप देखिए लगभग यहाँ पे आधा परसेंट नीचे की ओर आता हुआ हमको देखने को मिला। idea का लगभग दस रुपये के ऊपर इसने हमको क्लोजिंग दी है आज के दिन। सो यहाँ पे आप देखिए कल के मुकाबले जहाँ जिस लेवल के ऊपर कल इसमें क्लोजिंग हमको देखने को मिली थी उसी हिसाब से आज भी हमको यहाँ पे इसी लेवल के आसपास ओपनिंग देखने को मिली। और यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे आप देखिए मूवमेंट इसमें हुई, लेकिन ज़्यादा इसमें मूवमेंट हमको नहीं देखने को मिली, जो कि हमको ज़्यादातर idea के SHARE के अंदर यहाँ पे देखने को मिलती है। और उसी लेवल के आसपास आते हमको जिस लेवल के ऊपर इसने ओपनिंग दी थी उसी के आसपास हमको इसमें क्लोजिंग भी देखने को मिली है। सो इसका यहाँ पे हमको क्या मतलब देखने को मिलता है, अभी भी आप देखिए ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज के नीचे ही यहाँ पे हमको आज के दिन भी इसमें क्लोजिंग देखने को मिली है। और साथ में आप वॉल्यूम भी देखें तो वॉल्यूम भी आज इसमें बहुत कम हमको देखने को मिला, जिसकी वजह से यहाँ पे SHARE जो है वो ज़्यादा मूवमेंट हमको नहीं करता हुआ दिखाई दे रहा है। सो आने वाले दिनों में इसके क्या लेवल्स हो सकते हैं, क्या यहाँ पे हमको इस वक्त यहाँ पे इस लेवल के आसपास इसमें बाइंग करनी चाहिए या नहीं, और अगर यहाँ पे इसमें बाइंग नहीं करनी चाहिए या करनी चाहिए तो उसके बाद यहाँ पे हमको किस लेवल के ऊपर ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा idea के SHARE के अंदर। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ये न्यूज़ ड्रिवन यहाँ पे SHARE जो है वो idea का है। अभी थोड़े दिन इसमें कोई भी न्यूज़ वगैरह नहीं आ रही, जिसकी वजह से यहाँ पे इसमें जो वॉल्यूम है वो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा इसमें वॉल्यूम हमको देखने को मिला था, लेकिन अभी यहाँ पे बिल्कुल कम वॉल्यूम हमको देखने को मिल रहा है पिछले दो तीन दिन के अंदर अंदर। सो इसके बारे में पूरी वीडियो में डिटेल में बात करेंगे कि idea के अंदर हमको आने वाले दिनों में क्या लेवल्स देखने को मिल सकते हैं और आप, आपको इसमें यहाँ पे बाइंग वगैरह करनी चाहिए या नहीं। सो जानने के लिए पूरा इसको पूरी वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। सो जो लोग मेरे चैनल पे नए आए हैं वो कृपया यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, आप यहाँ पे सब्सक्राइब के बटन के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। साथ में बेल आइकन के ऊपर नोटिफिकेशन के ऊपर ऑल कर दीजिए ताकि जो भी मेरी लेटेस्ट वीडियोस हो वो आप तक आराम से पहुंच सके। सो यहाँ पे आप देखिए तकरीबन जो idea का SHARE है आज के दिन भी हमको ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज के नीचे ही हमको क्लोजिंग इसकी देखने को मिल रही है, जो कि हमने पहले ही मैंने आपको कहा था कि यहाँ पे इसका जो वॉल्यूम है वो आप देख सकते हैं, इसका वॉल्यूम भी हमको थोड़ा कम ही होता हुआ देखने को मिल रहा है लगातार पिछले पाँच छः दिनों के अंदर अंदर। यहाँ पे आप देखिए पहले इसका वॉल्यूम कितना था, उसके बाद यहाँ पे अगले दिन कम हो गया, उसके अगले दिन फिर से हमको कम इसमें वॉल्यूम देखने को मिला, उसके बाद फिर से कम और फिर से कम, और आज के दिन आप देखिए यहाँ पे हमको पिछले एक हफ्ते से सबसे कम वॉल्यूम इसमें देखने को मिल रहा है। सो लगातार idea के अंदर यहाँ पे जैसे ही SHARE जो है वो नीचे की ओर आ रहा है, हमको इसमें वॉल्यूम की कमी भी हमको देखने को मिल रही है। सो इसका मतलब यही है कि इसमें यहाँ पे SHARE तो नीचे की ओर आ रहा है, लेकिन यहाँ पे जो उसका डाउन ट्रेंड है वो यहाँ पे वॉल्यूम सपोर्टेड इतना नहीं है, इसकी वजह से यहाँ पे ज़्यादा हमको डाउन साइड की ओर मूवमेंट इसमें नहीं देखने को मिल रही।
और पिछले दो दिन में आप देखिए यहाँ पे इसी लेवल के आसपास यहाँ पे दस रुपये के आसपास ही यहाँ पे ये SHARE जो है वो रह रहा है, ज़्यादा ऊपर नहीं जा रहा और ज़्यादा नीचे की ओर भी नहीं जा रहा। सो यहाँ से हम कहेंगे कि दस रुपये है इसका यहाँ पे अच्छा सपोर्ट बना हुआ है। अगर इसके नीचे हमको यहाँ पे थोड़ा थोड़ा जाता हुआ हमको देखने को मिलता है तो हो सकता है यहाँ पे ये तकरीबन नौ रुपये के आसपास इसका अगला सपोर्ट बनता है, नौ रुपये के आसपास यहाँ पे हमको ये आता हुआ देखने को मिल सकता है। लेकिन वही तभी हम यहाँ पे इसमें कहेंगे कि यहाँ से ये नीचे की ओर आएगा अगर यहाँ पे इसमें वॉल्यूम जो है वो वॉल्यूम हमको थोड़े इंक्रीज होते हुए देखने को मिलेंगे। जैसे आप देखिए यहाँ पे वॉल्यूम जो है वो डिक्रीज हो रहे हैं, नीचे की ओर आ रहे हैं। जैसे जैसे मान लीजिए यहाँ पे वॉल्यूम जो है वो नीचे की ओर आते जाएंगे, अगर मान लीजिए आने वाले दो तीन दिन के अंदर अंदर यहाँ पे फिर से वॉल्यूम हमको कम होते हुए देखने को मिलेंगे, तब यहाँ से मैं कहूँगा कि इसमें बहुत ज़्यादा बड़ी मूवमेंट नहीं होगी। अगर इसमें मूवमेंट होगी, आप देखिए यहाँ पे कितनी बड़ी बड़ी यहाँ पे कैंडल बनी हुई देखने को मिली है। यहाँ पे आप पिछले तीन दिन की यहाँ पे कैंडल देखिए, बहुत छोटी यहाँ पे कैंडल हमको देखने को मिल रही है। सो यहाँ पे मैं कहूँगा वॉलेटिलिटी इसमें पिछले तीन दिन में हमको कम देखने को मिली है, जिसकी वजह से SHARE जो है वो यहाँ पे इसी लेवल के आसपास यहाँ पे लगभग दस रुपये के आसपास यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है। सो ये एक अच्छी बात है कि यहाँ पे अगर जो लोग यहाँ इसमें यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए खरीदारी भी किए हुए हैं, क्योंकि यहाँ पे मान लीजिए अगर यहाँ पे SHARE जो है वो ज़्यादा वॉल्यूम के साथ डाउन साइड की ओर आता तब यहाँ से इसके चांसेस बनते थे कि यहाँ पे ये अपने सपोर्ट जो भी इसके बने हुए हैं उसको यहाँ पे तोड़ने के बाद डाउन साइड की ओर हमको दोबारा आता हुआ देखने को मिल सकता है। लेकिन यहाँ पे इसी लेवल के आसपास दस रुपये को यहाँ पे इसने अच्छा अपना सपोर्ट बनाया है, इसके नीचे यहाँ पे जाता है लेकिन फिर से दस रुपये के ऊपर ही हमको क्लोजिंग इसमें देखने को मिलती है, जो कि एक अच्छी बात है यहाँ पे जो लोग इसमें पोजीशन बना चुके हैं। सो यहाँ पे एक और चीज़ देखने वाली है, आप देखिए आज के दिन यहाँ पे मैं आपको पंद्रह मिनट का चार्ट दिखा देता हूँ। पहले आप देखिए इसकी जो कल के दिन इसका जो लो लगा था वो लगभग यहाँ पे नौ रुपये और पचहत्तर पैसे के आसपास इसमें लो हमको देखने को मिला था। और यहाँ पे आप देखिए जो इसकी क्लोजिंग थी इसी के आसपास यहाँ पे हमको क्लोजिंग आज के दिन भी देखने को मिली है। लेकिन यहाँ पे जो इसका आज के दिन लो लगा है वो तकरीबन नौ रुपये पचासी पैसे नौ रुपये पचासी पैसे के आसपास हमको देखने को मिला है। सो यहाँ से हम कहेंगे जो इसका लो था कल के दिन जो इसका लो बना था उसको आज इसने नहीं टच किया, जो कि यहाँ पे एक अच्छी बात है। और मान लीजिए अगर मंडे के दिन यहाँ पे हमको इसमें ये जो आज का लो बना है इसके ऊपर ऊपर ही यहाँ पे रहता है, तब हम यहाँ से कहेंगे इसमें थोड़ी सी अपसाइड की ओर मूवमेंट यहाँ पे धीरे धीरे बढ़ती हुई हमको देखने को मिल रही है, वो भी कंसोलिडेशन जोन के अंदर अंदर ही, जो कि एक अच्छी बात है। अगर मान लीजिए कंसोलिडेट करता हुआ SHARE आप देखिए यहाँ पे नीचे की ओर आ रहा है और यहाँ पे ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज इसको ने तोड़ दिया और इसके बाद मान लीजिए यहाँ पे इसके चार पाँच दिन यहाँ पे इस, इसके नीचे ही रहता है ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज के, तब हम यहाँ से कहेंगे कि ये इसके लिए बुरी बात साबित हो सकती है। लेकिन यहाँ पे मान लीजिए ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज के ऊपर ऊपर यहाँ पे अगर कंसोलिडेट जब भी यहाँ पे कोई भी SHARE करता है तब यहाँ से हम कहेंगे कि उसके लिए यहाँ पे ये अच्छी बात होती है और यहाँ पे अच्छा इसका सपोर्ट बना हुआ होता है ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज का।
सो यहाँ पे आपको देखना है, अब अगर आपको यहाँ पे बिल्कुल रिस्क बगैर यहाँ पे इसमें नई बाइंग करनी है तब यहाँ से मैं कहूँगा अगर ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज के ऊपर आपको इसमें क्लोजिंग देखने को मिलती है और एक दो दिन उसके बाद उसके ऊपर ही यहाँ पे रहता है, तब आप इसमें नई पोजीशन अगर चाहें तो बना सकते हैं। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखिए पिछले तीन दिन में इसमें का जो वॉल्यूम नीचे की ओर आ रहा है और SHARE भी नीचे की ओर आ रहा है। अगर मान लीजिए यहाँ पे नीचे की ओर SHARE आ रहा है और वॉल्यूम जो है इसका बढ़ता हुआ देखने को मिलता है, तब इसका हम यहाँ से मतलब निकालते थे कि जो इसका डाउन ट्रेंड है वो यहाँ पे वॉल्यूम सपोर्टेड है और यहाँ पे लोग अच्छी खासी यहाँ पे सेलिंग करते हुए देखने को मिले। लेकिन यहाँ पे SHARE तो नीचे की ओर आ रहा है लेकिन वॉल्यूम भी इसका कम होता रहा हो, हो रहा है। इसका मतलब है कि यहाँ पे जो डाउन ट्रेंड है वो वॉल्यूम सपोर्टेड नहीं है और यहाँ पे अभी थोड़े टाइम के बाद जब भी कोई इसमें कोई भी मूवमेंट आएगी तो यहाँ से ये दोबारा एक बार ऊपर की ओर मूवमेंट हमको दिखा देखता करता हुआ देखने को मिल सकता है। सो आप उसी हिसाब से यहाँ पे ट्रेड लीजिए। एक और यहाँ पे मैं बात आपको बता दूँ कि यहाँ पे ये बिल्कुल न्यूज़ ड्रिवन यहाँ पे SHARE है idea का। अगर इसमें कोई भी अच्छी न्यूज़ आती है तो यहाँ से ये अपसाइड की ओर अच्छा खासा भाग सकता है लॉन्ग टर्म के लिए। लेकिन यहाँ पे जो भी कोर्ट का फैसला है अगर यहाँ पे idea के फेवर में नहीं आता है तब यहाँ से SHARE जो है वो दोबारा अपना जो इसका तीन रुपये का लेवल है आप देख सकते हैं यहाँ पे हमको आता हुआ देखने को मिल सकता है। सो जो लोग यहाँ पे कहते हैं कि हमारे पास जितने पैसे हम idea के अंदर लगा दें, उनके लिए मैं यहाँ पे कहूँगा कि यहाँ पे ये idea का SHARE जो है वो रिस्की SHARE है। आपको मैंने पहले भी कहा था जब ये तीन रुपये के आसपास था कि आप यहाँ अगर चाहें तो इस लेवल के आसपास आप इसमें रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपका जो आप देखिए लॉस होगा वो सिर्फ तीन रुपये का होगा। लेकिन अभी आप यहाँ पे अगर अंधाधुंध यहाँ पे बाइंग करेंगे तब यहाँ पे आपका लॉस बहुत बढ़ जाएगा अगर आपने बहुत बड़ी इसमें जो अपनी क्वांटिटी ली हुई है इसके अंदर। सो आपको यहाँ पे अपने रिस्क के हिसाब से ही यहाँ पे लेना, आप आपको इतना ही यहाँ पे पैसा लगाना है idea के अंदर, जो कि यहाँ पे अगर मान लीजिए आपका डूब भी जाए तो आपको कोई यहाँ पे फिक्र ना हो। सो यहाँ पे अंधाधुंध यहाँ पे बाइंग नहीं करनी है, जितने आपके पास पैसे हैं वो सभी यहाँ पे नहीं लगा देने आपको। बिल्कुल यहाँ पे अपने पोर्टफोलियो के यहाँ पे सिर्फ पाँच परसेंट या लगभग यहाँ पे अगर ज़्यादा से ज़्यादा आपको यहाँ पे पूरा भरोसा है कि अपसाइड की ओर जाएगा, आपको सिर्फ दस परसेंट तक यहाँ पे इसमें अपने जो पैसे हैं वो लगाने हैं, उससे ज़्यादा बिल्कुल भी मत लगाइए। और यहाँ पे इस SHARE को छोड़ दिए। यहाँ पे मैं आपको ओवरऑल बता देता हूँ, आपको कभी भी किसी के किसी भी SHARE के अंदर लगभग अपने सौ परसेंट के जितने भी आपके पास पैसे हैं सभी एक ही SHARE के अंदर कभी भी बिल्कुल नहीं लगाने चाहिए। आपको यहाँ पे हमेशा लगभग यहाँ पे कम से कम आपको पाँच SHARE के अंदर अंदर यहाँ पे आपको अपने पैसे लगाने चाहिए। सो यहाँ पे अगर इसमें आप बाइंग वगैरह करना चाहते हैं तो यहाँ से मैं कहूँगा कि अगर आप चाहें तो अभी एक दो दिन और देख सकते हैं। अगर यहाँ पे इसमें कोई डाउन साइड यहाँ पे हमको अगर मान लीजिए देखने को मिलता है दो तीन दिन यहाँ पे थोड़ा थोड़ा यहाँ पे पाँच पैसे दस पैसे या पंद्रह पैसे तक यहाँ पे जो SHARE है वो नीचे की ओर आता है, लेकिन यहाँ पे वॉल्यूम जो है वो भी हमको कम ही होता हुआ देखने को मिलता है, तब आप इसमें लोअर लेवल्स के आसपास यहाँ पे इसमें बाइंग कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जैसे ही वॉल्यूम बिल्कुल यहाँ पे कम हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे इसमें एक अच्छा यहाँ पे REVERSAL होने के यहाँ पे चांसेस बन जाते हैं। सो यहाँ पे मैं कहूँगा कि आपको यहाँ पे बिल्कुल थोड़ी क्वांटिटी यहाँ पे लेनी है। अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए लिया हुआ है तो आप यहाँ पे बिल्कुल ऐसा मत कीजिए कि यहाँ पे खरीद के यहाँ पे खरीद बाय कर लीजिए, यहाँ पे सेल कर लीजिए। जो लोग यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए रखे हुए हैं वो यहाँ पे जब भी कोई डिप आती है आपको यहाँ पे इसमें बाइंग ही करनी है और यहाँ पे ज़्यादा बाइंग नहीं करनी है, मैंने आपको बता दिया है। सो आपको यहाँ पे SHARE को यहाँ पे रखने के बाद यहाँ पे आपको छोड़ देना है। यहाँ पे अगर आपको लगता है कि idea जो कोर्ट का फैसला idea के मुताबिक यहाँ पे इसके फेवर के अंदर आएगा तो आपको यहाँ पे बार बार बाइंग सेलिंग नहीं करनी है। आपको जब भी लोअर लेवल से मिलता है तो आप यहाँ से बाइंग करने के बाद यहाँ पे इसको छोड़ सकते हैं। और जो लोग नई पोजीशन बनाना चाहते हैं वो यहाँ पे मैं कहूँगा दस रुपये के आसपास यहाँ पे अगर चाहें तो आप इसमें नई पोजीशन बना सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहें तो थोड़ा और वेट कर सकते हैं जब तक यहाँ पे ये ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज के ऊपर यहाँ पे नहीं आता और इसके ऊपर हमको इसमें क्लोजिंग नहीं देखने को मिलती। सो, लेकिन यहाँ पे मैं एक और चीज़ बता दूँ, यहाँ पे SHARE जो है वो एक ही दिन के अंदर आप देखिए यहाँ पे नौ रुपये तीस तेईस पैसे लेके यहाँ पे लगभग दस रुपये तक यहाँ पे एक रुपये का यहाँ पे अच्छा खासा अपसाइड की ओर मूवमेंट भी हमको देखने को मिलता है यहाँ पे इसके अंदर। सो यहाँ से हो सकता है कि आपको यहाँ पे लोअर लेवल्स के ऊपर अभी मौका मिला है, बाद में ना मिले। यहाँ से एक ही दिन यहाँ पे अच्छी एक यहाँ पे वॉल्यूम के साथ ग्रीन कैंडल यहाँ पे बने और उसके बाद यहाँ पे ये थोड़ा अपसाइड की ओर जा सकता है। लेकिन आप अगर चाहें तो यहाँ पे मैं अगर कहूँगा तो यहाँ पे ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज के ऊपर जब भी आता है आपको तभी इसमें के अंदर यहाँ पे बाइंग वगैरह करनी चाहिए। बाकी यहाँ पे मैं कहूँगा आप मेरे कहने के ऊपर बिल्कुल भी किसी भी SHARE के अंदर यहाँ पे बाइंग वगैरह मत कीजिए, ना बाय कीजिए ना सेल कीजिए, अपना एनालाइज कीजिए, उसके बाद आप देखिए कि आपको यहाँ पे कौन सी पोजीशन बनानी है। सो वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। जो लोग share market में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में डीमैट अकाउंट का लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पे जाके अपना डीमैट अकाउंट खुलवा सकते हैं और share market में आज भी इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं। सो यहाँ पे मैं किसी को भी बाइंग और सेलिंग की सलाह नहीं दे रहा हूँ, जो भी आपका निर्णय होगा अपना एनालाइज खुद कीजिए, उसके बाद ही कोई भी आप अपना डिसीजन लीजिए। सो मिलते हैं अगली वीडियो में, नमस्कार।